नमस्कार दोस्तों, जीके स्टडी दुनिया में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम कुछ बेसिक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि बॉयलर टॉपिक पे हैं। तो पांच मिनट निकाल के इस क्विज में जरूर पार्टिसिपेट करें। ये question boiler attendant first class, second class को इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Question number one, what is the function of feed check valve? Feed check valve का बॉयलर पे क्या काम होता है? दोस्तों अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए इंटरव्यू में तो आपने इसका आंसर देना है feed check valve control the flow of water from feed pump to boiler steam drum. और अगर हम इसका हिंदी में मतलब समझें तो फीड चेक वाल्व पानी के फ्लो को कंट्रोल करने का काम करता है, यानी इस वाल्व को हम कम या ज़्यादा करके पानी के फ्लो को कंट्रोल यानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कि हमको किस फ्लो से पानी को स्टीम ड्रम के अंदर भेजना है। And prevent the pump from back flow. दोस्तों अगर हम इसका हिंदी में मतलब समझें, ये पंप को बैक फ्लो से प्रिवेंट करता है, यानी इसमें एक एनआरवी लगा होता है जो स्टीम ड्रम में जो स्टीम है उसको रिटर्न वापस नहीं आने देता डिस्चार्ज लाइन में, और पंप को यानी फीड पंप को ये बैक फ्लो से प्रिवेंट करता है। Question number two, what is the function of safety valve in boiler? Boiler पे सेफ्टी वाल्व का क्या काम होता है? दोस्तों अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आपने इसका आंसर देना है safety valves automatically open when the pressure increase its preset point and release the steam pressure. दोस्तों इसको हिंदी में समझते हैं, जिस प्रेशर सेट पॉइंट पे हमने सेफ्टी वाल्व को सेट किया है, अगर बॉयलर के ड्रम का प्रेशर किसी कारण से उसको मीट करता है तो ये उस स्टीम प्रेशर को रिलीज करने का काम करता है। इसकी एक एग्जांपल लेके समझते हैं। मान लीजिए हमारे बॉयलर पे वर्किंग प्रेशर है 9 केजी और हमने सेफ्टी वाल्व को सेट किया है 9.5 केजी पे, और अगर किसी कारण से बॉयलर काट आउट नहीं होता और प्रेशर 9 केजी से बढ़कर 9.5 केजी तक पहुंचता है तो ये सेफ्टी वाल्व क्या करता है, उस स्टीम प्रेशर को रिलीज कर देता है और बॉयलर को सेव करने का काम करता है। Question number three, what is the function of feed water pump in boiler? Feed water pump का बॉयलर पे क्या काम होता है? दोस्तों अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आपने इसका आंसर देना है feed water pump supply the pressurise feed water to boiler steam drum. यानी अगर हम इसका हिंदी में मतलब समझें तो फीड वाटर पंप पानी को प्रेशराइज करके स्टीम ड्रम के अंदर भेजने का काम करता है against the steam drum pressure, यानी स्टीम ड्रम में जो स्टीम का प्रेशर होता है उसके अगेंस्ट ये पानी को स्टीम ड्रम में भेजने का काम करता है। दोस्तों इसीलिए जो बॉयलर पे फीड वाटर पंप होता है उसका प्रेशर स्टीम प्रेशर से डेढ़ गुना ज्यादा रखा जाता है ताकि वो स्टीम प्रेशर के ऊपर दबाव बना के पानी को ड्रम के अंदर फिल कर सके। Question number four, why we use pure DM water in boiler? Boiler पे हम डीएम वाटर का यूज क्यों करते हैं? दोस्तों अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आपने इसका आंसर देना है because all dissolved salts and minerals removed from the water, यानी डीएम वाटर में से all dissolved salts and mineral को निकाल लिया जाता है, तो इससे जो हमको स्टीम की क्वालिटी मिलती है वो बहुत हाई प्योरिटी वाली मिलती है और जो बॉयलर पे केमिकल कंजप्शन होती है वो भी बहुत कम होती है। तो केमिकल कंजप्शन कम होने के कारण हमको केमिकल की कॉस्ट कम होती है। और दोस्तों जो बॉयलर पे प्रेशराइज पार्ट्स होते हैं जैसे कि बॉयलर ट्यूब्स, उनकी लाइफ भी बढ़ती है। क्वेश्चन नंबर फाइव, दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर आपने कमेंट करके बताना है, which fan is create induced draft in boiler? Boiler पे इंड्यूस्ड ड्राफ्ट कौन से फैन द्वारा क्रिएट किया जाता है? दोस्तों एफडी फैन या फिर आईडी फैन? जो भी आपको सही आंसर लग रहा है नीचे कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छी लगी है तो जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें।